हाय एवरीवन, आप लोग कैसे होप कि आप लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, biharlandsurvey खरीदी हुई जमीन का नहीं हुआ है म्यूटेशन तो क्या करें? दान की जमीन बेचने पर सर्वे किसके नाम होगा? इस पूरी अनसुलझी प्रश्न को मैं पूरे इस वीडियो के माध्यम से जवाब दूंगा। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अब तक अपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज चैनल को Subscribe कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना, ताकि जो भी ऐसे लेटेस्ट अपडेट हो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। तो वीडियो को बिना देर के शुरू करते आपको मैं बता दूं कि biharlandsurvey भूदान में दिए गए जमीन एवं लाल कार्ड की जमीन पर अगर बिक्री की गई है तो उस जमीन का सर्वे नए खरीदार के नाम से नहीं होगा, क्योंकि सरकार ने जमीन बेचने के लिए नहीं दिया था। तो मैं आपको बता दूं कि bihar में जमीन सर्वे को लेकर अधिकारियों ने आम लोगों के बीच जागरूकता अभियान चलाया। पूर्णिया जिले में जागरूकता अभियान के रूप में जो है मैं आपको सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी अनिल कुमार ने बताया है ने बताया है कि यदि शामिल थे प्रखंड प्रमुख कार्यालय के आयुक्त बैठक में एक संबोधित करते हुए बंदोबस्त पदाधिकारी ने बताया कि सरकार द्वारा जमीन सर्वे का कार्य कराया जा रहा है। जमीन के सर्वे कराने में तमाम जनप्रतिनिधि, जमींदार एवं रैयतों का सहयोग की जरूरत है। तो मैं आपको बता दूं कि सभी सह समय अपने रासो मौजा के सर्वे अमीन को अपनी जमीन का कागजात भरकर जमा कर दे, ताकि सर्वे अमीन समय पर आपके जमीन के अध्ययन करे, करेंगे और आपके प्लॉट पर पहुंचकर सर्वे कार्य को पूर्ण किया जा सके। उन्होंने बताया कि रैयत के जमीन का कागजात है और किसी तरह का कोई विवाद नहीं है तो उसे किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं होगी। रैयत जमीन खरीद किया है गया है और उस जमीन पर दखल कार लेकिन किसी कारणवश म्यूटेशन नहीं करा पाए तो उसे भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो मैं आपको बता दूं कि खरीद के कागजात के साथ फॉर्म भरकर सर्वे अमीन को जमा कर दे। भूदान में दिए गए जमीन, लाल कार्ड की जमीन अगर बिक्री की जमीन की गई है तो उस जमीन का सर्वे नए खरीदार के नाम से नहीं होगा, क्योंकि सरकार ने जमीन बेचने के लिए नहीं दिया था। उस जमीन पर खेतीबाड़ी कर जीवन यापन के लिए उक्त लोगों को बीच भूदान लाल कार्ड के रूप में दिया था। वही अधिकारियों ने सिकमी रैयत को लेकर बताया कि सिकमी रैयत को जमीन का भी अगर रैयत के द्वारा न्यायालय से डिग्री प्राप्त कर दाखिल दखलकार चले आ रहे हैं तो उनमें रैयत की कोई भी परेशानी नहीं होगी। उसके लिए सर्वे अमीन को रैयत द्वारा न्यायालय का कागजात देना अनिवार्य होगा। तो मैं आपको बता दूं कि सरकार का ये नीति कैसा लगा आपको और सरकार की ये इस नीति के बारे में आपका कहना है, कमेंट करके जरूर बताएं। अपने अपने सुझाव, अपनी राय जरूर दें। और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के लिए अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो Subscribe करें और पहले से आप सब्सक्राइबर हैं तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करें। जय हिंद, जय bihar।